Hello friends, mypacificwall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, नवरात्रे पूर्ण हो जाने के बाद बात आती है कि हम चौकी कैसे उठाएं और पूजा में जो भी सामग्री हमने समर्पित की है उसका क्या करें। तो चलिए आज की वीडियो में हम देखते हैं कि नवरात्रि की चौकी हमें कैसे उठानी है। देखिए, चौकी उठाने से पहले सबसे पहले तो हम माता रानी की आरती उतारेंगे। जैसे हम पूजा करते थे, दिया जला के आरती उतार लेंगे। उसके बाद हम गणेश जी को, माता रानी को, नवग्रह को, सभी को सिंदूर समर्पित करेंगे। तो देखिए, इस तरह से हमने सभी को सिंदूर समर्पित कर दिया है। उसके बाद हम लोग भोग समर्पित करेंगे। तो आप पतासे का, मिश्री का कोई भी भोग समर्पित कर दें, जल समर्पित कर दें। इसके बाद अपने सीधे हाथ में फूल और अक्षत लेंगे और माता रानी से प्रार्थना करेंगे कि इन नौ दिनों में हमसे या हमारे परिवार के किसी भी सदस्य से कोई गलती हो तो हमें माफ करें और अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। इस तरह की क्षमा याचना करते हुए हम सारे फूल और अक्षत माता रानी को समर्पित कर देंगे। और इसके बाद हम लोग मूर्तियों को थोड़ा-थोड़ा अपनी जगह से हिला देंगे। तो माता रानी की मूर्ति को, गणेश जी की मूर्ति को, कलश को, नवग्रह को और जो हमने जवारे लिए हैं सभी को हम थोड़ा-थोड़ा हिला देंगे। इसके बाद गणेश जी को हम लोग अपने मंदिर में स्थापित कर देंगे और जो भी भोग प्रसाद है वो सभी को प्रसाद स्वरूप बांट देंगे। साथ ही हमने जितने भी फूल चढ़ाए हैं पूजा में, उन सभी फूलों को हम इकट्ठा कर लेंगे। अभी तक हमने जितने भी फूल चढ़ाए थे उनको सबको इकट्ठा कर लिया था और उन्हीं फूलों में हम इन सब फूलों को भी रख देंगे। तो देखिए, ये फूल हैं जो हमने पहले चढ़ाए थे और अब हम ये सारे फूल यहाँ पर इकट्ठे कर लेंगे। आपने जितने भी फूल चढ़ाए हैं, कलावा चढ़ाया है, जो भी आपने सामग्री, पान अगर आपने चढ़ाया है तो वो भी, जो भी चीजें हमने चढ़ाई हैं वो सभी हम एक जगह पर इकट्ठा कर लेंगे। तो ये मैं पहले से ही इकट्ठा कर रही थी, उसी में मैंने इन सबको भी इकट्ठा कर लिया है। इसके बाद हम लोग सबसे पहले जो जनेऊ हमने चढ़ाया था गणेश जी को, इसको आप रख लें, किसी को दान कर दें। साथ में हम माता रानी की जो हमने मूर्ति ली है, ये मूर्ति आप अपने मंदिर में स्थापित कर सकते हैं और अगली बार पूजा में आप दोबारा से माता रानी की पूजा नवरात्रों में कर सकते हैं। इस मूर्ति का विसर्जन करना जरूरी नहीं होता है। अगर आपने मिट्टी की मूर्ति बनाई है तो फिर आप विसर्जित कर सकते हैं। साथ में जो चुनरी हमने माता रानी को उड़ाई थी तो ये आप मंदिर में उड़ा के भी रख सकते हैं या आप किसी कन्या को भी दे सकते हैं। जल सभी प्रसाद स्वरूप ग्रहण कर लेंगे। इसके बाद जो हमने नारियल समर्पित किया था, जो कलश के ऊपर नारियल था, इस नारियल को सभी लोगों में प्रसाद स्वरूप बांट दें आप। कुछ लोग मंदिर में भी चढ़ा के आते हैं, तो अगर आपके आसपास कोई मंदिर है तो आप वहां चढ़ाएं। वैसे हम लोग इसको सभी में बांट देते हैं। इसके बाद जो कलश का जल है उसको पूरे घर में हम लोग छिड़क देंगे। तो आप घर में, किचन में, बेडरूम में, सब जगह पर आपको ये जल छिड़क देना है और बाद में जो जल बच जाएगा उसको हम पौधों में डाल देंगे। तो देखिए, इस तरह से हम पौधों में, आप किसी भी पौधे में इस जल को डाल सकते हैं और इस जल के अंदर जो सुपारी, हल्दी और जो सिक्का निकलेगा, तो इस हल्दी को आप किचन में यूज कर सकते हैं। सुपारी जो है इसको आप पूजा में दोबारा से यूज कर सकते हैं और जो सिक्का है या पूजा के जितने भी सिक्के हैं सबको इकट्ठा कर लें, बाद में आप इन्हें मंदिर में चढ़ा के आ सकते हैं। तो इस तरह से हमें करना है। इसके बाद हमें जितने भी पत्ते हमने लिए हैं या फूल हमने लिया है, जो भी कलावा हमने चढ़ाया था, इन सब का हम bhumivisarjan करेंगे और जो हमने दक्षिणा चढ़ाई है ये आप किसी को भी दान दे दें। इसके बाद जो हमने श्रृंगार का सामान चढ़ाया है माता रानी को, ये हमें दान करना है और ये हमें किसे दान करना है इसके विषय में पूरी वीडियो आई हुई है, आप वो देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये सभी चीजें हमें दान कर देनी है। इसके बाद जो नौ ग्रह के रूप में हमने सुपारी स्थापित की थी, हम उन सभी सुपारियों को एक जगह पर इकट्ठा कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम सभी सुपारी उठा लेंगे और उनको आप किसी भी बर्तन में, किसी प्लेट में या कटोरी में कहीं पर भी एक जगह पर इकट्ठा कर लें। तो देखिए मैं यहाँ पर इन सभी सुपारियों को रख लूंगी। तो ये मैंने नौ ग्रह की सारी सुपारियां ले ली हैं और अब इस पर मैं जल के छींटे लगा दूंगी। तो देखिए आप इस तरह से, आप चाहें तो इन्हें भूमि विसर्जित भी कर सकते हैं। जब आप पत्ते और फूल विसर्जित करेंगे तो इनको भी विसर्जित कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इनको दोबारा पूजा में यूज कर सकते हैं, लेकिन दोबारा पूजा में यूज करने से पहले इस तरह से आप एक बार इन पर जल के छींटे जरूर लगा दें और इसके बाद आप इनको किसी भी दूसरी पूजा में यूज कर सकते हैं। अब जो भी कलावा हमने वस्त्र स्वरूप समर्पित किया है वो सभी हम जहाँ पर हमने फूल और पत्ते इकट्ठे किए हैं वहीं पर हम लोग इनको इकट्ठा कर लेंगे। इसके बाद जो हमारे जवारे हैं, तो ये जवारे दशहरा पूजा में हमें यूज करने हैं, लेकिन इनमें से थोड़े से जवारे हम इस तरह से निकाल के विसर्जित करेंगे। जहां पर भी हमें पत्ते और फूल हम विसर्जित करेंगे उनके साथ थोड़े से जवारे निकाल के हमें विसर्जित करने हैं और उसके बाद इन जवारों को हमें दशहरा पूजा में यूज करना है, क्योंकि दशहरा पूजा में इनका विशेष महत्व है। तो ये जवारे आप दशहरा पूजा के लिए रख लें। इसके बाद जितने भी हमने अक्षत यूज किए हैं, यानी कि जितने भी चावल हमने यूज किए हैं पूजा में, हम सभी को इकट्ठा कर लेंगे और इन सभी चावलों को इकट्ठा करके हम किसी भी बर्तन में रख लें या किसी भी जगह पर इकट्ठा करके हम सभी चावलों को पक्षियों को डाल देंगे। आप छत पर पक्षियों को डाल सकते हैं या किसी भी जगह पे मंदिर वगैरह में जहाँ पे पक्षियों को चावल या बाजरा वगैरह डालते हैं वहां पर आप इनको डाल के आ सकते हैं, या तो आप चींटियों के बिल पर भी इनको डाल सकते हैं, जहां पर भी आपको लगे कि यहाँ पर चींटियां हैं तो वहां पर भी आप इनको डाल सकते हैं। इसके बाद जो भी हमने चौकी पर कपड़ा बिछाया है उसको आप वॉश कर लें और उसको दोबारा से यूज कर सकते हैं। तो उसको धो के दोबारा यूज कर लें और चौकी हम आगे पूजा में दोबारा से यूज करेंगे।
फ्रेंड्स, इसके साथ साथ हमने जितने भी पत्ते और फूल लिए थे हम उनका विसर्जन करेंगे। तो bhumivisarjan करूंगी मैं। देखिए इस तरह से आप छोटा सा गड्ढा कर लें और अगर आपके पास खुली जगह नहीं है तो आप एक गमला ले लें, गमले में थोड़ी सी मिट्टी डालें। उसके बाद इस तरह से गमले में गड्ढा कर लिया। उसके बाद जितनी भी राख है, जो भी हमने राख इकट्ठी की है हवन की, वो सभी राख आप इसमें डाल दें। और साथ ही जितने भी फूल, पत्ते, कलावा और साथ ही अगर आप सुपारी भी विसर्जित करना चाहते हैं तो ये सभी चीजें आप यहाँ पर भूमि विसर्जित कर सकते हैं। तो इस तरह से हम ये सारी चीजें इस गड्ढे में रखेंगे और उसके बाद इसको वापस से मिट्टी से कवर कर देंगे। तो देखिए सभी चीजें मैंने यहाँ पर रख ली हैं गड्ढे में। इसके बाद मैं इन पर वापस से जो भी मिट्टी मैंने यहाँ से हटाई थी वो सारी डाल दूंगी। आप गमले में भी सेम इसी तरीके से विसर्जित कर सकते हैं, भूमि विसर्जित। वैसे तो आप इनको जल विसर्जित भी कर सकते हैं, लेकिन जल विसर्जित करने में जल प्रदूषित होता है। और अगर आप भूमि विसर्जित करते हैं तो इसमें कोई भी हानि नहीं होगी भूमि की, उपजाऊ भूमि होगी, क्योंकि ये खाद बन जाएंगे कुछ समय के बाद। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम नवरात्रि की चौकी उठाते हैं। अगर आपको नवरात्रि के विसर्जन की ये छोटी सी विधि पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल mypacificwall को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना। जय माता दी।